टांक्यू जनाबी स्पीकर, बिसमिल्लाई रामा निरहीम, जनाबी स्पीकर सबसे पहले मैं अपनी तकारीर ये शेर से कहूं, अब गुना और सवाब बिखते हैं मान लीजिये जनाब बिखते हैं पहले पहले गरीब बिखते हैं अब तो इज़त इमाब बिखते हैं शेख व्यस वजीर और शाहिर सब यहां पर जनाब बिखते हैं दौरता इनकलाब आते थे दौरता इनकलाब आते थे आज कल इनकलाब भी बिखते हैं जनाब स्वीकर मैं आज सखत अलफाजों के साथ अपने बलोचिस्तान की ऑपोजेशन को कॉंडेम करती हूँ कि उन्होंने जिस रविये का अख्तियार किया और डिमॉक्रिसी को डिमॉक्रिसी की बालादस्ती को इसेंबली को इसेंबली की मेंबरान को उनकी बेस्ती बाइस कुरोड अवाम की बेस्ती ये बेस्ती नहीं है के इसेंबली की गेटों पर ताला लगाना चार दिन से रोडों पर बैठके किस लिए एक फंड की लिए आप हमें कह देते हमने तो कह दिया था बिजवा दिया था कहलवा कि आप आएं और बात करें मगर नहीं जनाब आपको इस बेस्ती हम सब की यहां पे बेटे हर मेंबर की बेस्ती और जिस तरह से ये बेस्ती हुई मैं उसके सखत अलफाजों में कॉंडेम्ड करती हूँ आप उनको कॉंडेम्ड करें आप उनकी बेस्ती करें जो बार बैटे हैं जिनके आप नुमाइंदगी करते हैं और गेटों को ताला लगाते हैं उस वक्त आप गेटों को ताला नहीं लगाया जब आपको अर्बो रुपै यहां इस असेम्बली से मिले आप कहां थे उस वक्त जब यहां इस इसेंबली में आप इस तरफ की बातें करते थे जब उस तरफ गए तो गेटों पे ताला लग गए वा जी वा ये दिस इस डिमोकरसी ये डिमोकरसी नहीं है ये माल करसी है ये पैसा करसी है जनाब स्पीकर जिस तरह से बलोचिस्तान एक रवायात है उसकी एक खबाईली रवायात है उसका पामाल इनों नहीं किया एक इतने बड़े इनसान जो वहां की चीफ एक्जेकिटिफ सी एम जो खुद एक स्टेट के मालिक जिनों ने अपना मन दन पैसा बना दे के पाकिस्तान को भी बनाया उनका भी इस्सा था उनकी भी बेस्तिकी आप कमाल करते हैं आप उनसे कहें कि अपनी जिनकी अगर कोई इज़त तो पर मैं बात करूं जो खुद बेज़त हैं तो उनकी मैं क्या बात कर सकती हूं आपको को खुद गहते हैं अपको कैरा हैं आपको को कर रहा हैं कर रहे हैं, आपको का रहा है? आपको कर रहा है? वो शोड़ वे टोगी नाँ रहे हैं? शुर्प अब वा बलुचिस्टान, प्लीस सटॉंग हुपन। जाब वो जूते पहंकर हैं, तुषों पहंकर हैं, तुषों प्ली नी हOTी है जब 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 लिसन तो वाता इंट से पडिल साब आप तुशिव से प्रिजुश एंट लिसन लखी आवी लगी आवी अवी अवी अट वी अट विए शिटिंग यह व बिलकुल हकीकत से बार एंग जब अब इस दुनिया में आते हैं आप क्या आप बलुचस्तान में देखें आप हम इस गवर्मेंट के मश्कूर हैं बिलकुल मश्कूर हैं जिनों ने आज बलुचस्तान हाँ इस बात को मैं साउथ इस नॉर्थ वेस्ट ने साउथ बलुचस्तान को उन्होंने फंड्स दिये और बलुचस्तान को कुछ फंड्स उन्होंने इस बजट में women empower कैसे हो हम सिर्फ डिस्क बजाने के लिए यहां पर नहीं बैटें या कंडेम करने या बातचीत करने या बहस करने अगर हमें यहां पर बिटाना है और हमारे वोट इक्वल है जिस तरह मर्दों के साथ मर्दों के वोट इक्वल है हम औरतों को भी उसी तरह क्या फंड में भी साथ देना चाहिए इस गवर्वर्मेंट को किस ने करफ्शन की है क्या औरतों ने की है कि उन्हें फंड्स नहीं मिल रहें कल को यह यह क्या यह खवातीन क्या यह खवातीन जो बैटी है यह जाकर वोट नहीं मांगती यह खवातीन गर गर जाती हैं तो मैं समझती हूं गवर्मेंट को इस बात पी मेरी रिक्वेस्ट है गवर्मेंट और खान साथ से खान साथ की तो एक नजर थी कि मैं चेंज लाओंगा इसलिए बलुचिस्तान अवामी पार्टी ने उनका साथ दिया हम बलुच अपने रवायात में काइम हैं हम बलुच अपनी औरतों को इज़द देते हैं तो आप भी मेर्वानी करके इस बाला एवान में अपनी खवातीन को इज़द दें हमें अपने बलुचिस्तान के हमारे लोगों ने हमें बेजाए कि हम उनकी आवाज बनें हम अपनी आवाज उन्ची करें और बोलें मगर एक नेशनों के चाहे हम उस पार बेटे हों या इस पार बलुचिस्तान के लिए हमें एक आवाजों के बात करनी है और बलुचिस्तान को इस फोरम में और इस वक्त में ये वक्त की जरूरत है कि बलोचिस्तान को अब टाइम हो गया है बहुत हो गया बलोचिस्तान को आगे लाना है बलोचिस्तान को स्कूल के मसाइल बलोचिस्तान के पानी के मसाइल बलोचिस्तान के हिल्थ के मसाइल बलोचिस्तान के रोडों के मसाइल बलुचिस्तान के गैस के मसाय जो बहां से निकलता है और कश्मीर तक जाता है अब जब गैस कम हो गए वो प्लांट्स की जो हम बात कर रहे थे वो कहां गए जो पिछली हुकूमत में बान लिये थे यहां इस हुकूमत में उसकी बिल्कुल शन्वाई नहीं ओरी तो मेरभाणी करके स्पीकर साब यह मेरी एक रिक्वेस्ट से आप लिखें और इस पर इनकुआरी कर रहे हैं कि क्यूं यह एल पीजी प्लांट्स जो हैं यह क्यूं हो हर डिविजन में नहीं लग रहें हर डिस्ट्रिक में नहीं लग रहें डिस्ट्रिक हेड़कॉर्टर में लगने थे हर बलुचिस्तान में यहां पर इट सीम्स दाट वी अफ्रम अलिसर गॉड बलुचिस्तान के लोग हमारा भी वही खुदा है जो आप का है हम उसी खुदा एक खुदा एक कुरान उसके नभी पर हम यकीन करते हैं ला इला इला ला महुम्मद ररसूल अला मगर हमें ट्रीट इस्ता किया जाता है जैसे हम कोई अचूत हैं second class citizens which we are not we are better I think we are much better we gave Pakistan to everybody here sitting here आप बलुचिस्तान के मश्कूर हो Pakistan की बनने में बलुचिस्तान का बहुत बड़ा आते बलुचिस्तान की कुर्बानी है I am not here to repeat history inequality आप जो हैं यहां पे जो हम अपनी बात करते हैं कि we are suppressed why we are suppressed क्यों militancy की बात होती है क्यों वहां पे दैशतगर्दी की बात होती है क्यों लोग उस तरफ रागेब होते हैं क्यों क्योंकि उनको अपने बच्चों का पेट बरना है उनके पास नौकरी नहीं होती उनका एक ही मसला है economic आप उनको नौकरियां दें बजाए कि नौकरियां चीनने से उन्हें नौकरियां दें और ownership दें अपनी चीज़ की उखल अपनी जमीन पे बैटे हुए आप आकर उन्हें कहते हैं कि यह कहां का इंसाफ है जनावी स्पीकर I don't think so Balochistan और मैं इस बात की भी condemn करती हूं को हमें यहां पे 22 करोड लोगों का के नुमाइंदे हम बैटे हुए हमें चाहिए एक बरदाश का मादा अपने में पैदा करना जिस तरह हुलिजम यहां पे हुआ मैं जो समझती हूँ मैंने आज तक चार मरतबा यह मेरी चौती मरतबा एं पार्लिमेंट्स में इस तरह का मैंने बहेवियर कभी नहीं देखा दिस इस देशकगर्दी टेरिरिजम इसे कहते हैं किसी बेन की आंक किसी बाई का नाक किसी गाड को जखमी जो आज तक ड्यूटी भी नहीं आ सका हमें चाहिए कि हम लोगों को सिखाएं और बताएं एक मिसाल बने मगर हम 22 खुरूड लोगों की बेमिसाल बन गए उनमें उल्टा हमें फोन आते हैं कि इस तरह से यू बहेव हमारे बच्चे हमें कहते हैं कि माम इस इस दो वे यू बहेव परलिमेंटरियन बहेव दिस वे बहेव दिस वे इट इस इंपॉसिबल इट इस इंपॉसिबल विदाउट जैस्टिस और आप एक्वल राइट्स जब हर प्रोविंस को देंगे तो नैशनल इंटेगरिटी खुद बखुद यहां पे इस मुल्क में आ जाएगा बलुचिस्तान के साथ एक और ब्लफट चीजें भी बहुत होती रही है जनाबस्टिस फीकर फेडरल पबलिक कमिशन पबलिक फेडरल जो कमिशन है वहां पे जॉब जाब आती हैं वो एड़्टाइज़ ओती है और जब एड़्टाइज़ होती हैं जब बलुचिस्तान के लोग जाते हैं वहां पे जॉब भी नहीं है इसकी तो आप इंक्वारी करा लें प्लीज जनावी स्पीकर I need your attention here प्लीज आप इस मैं आपी को सुन रहो जी ये फेडरल जो कमिशन है पबलिक सर्विस कमिशन है इसकी इंक्वारी तो आप जरूर करवाएं कि ये जो बलुचिस्तान के जॉब्स हैं ये एटवर्टाइज होते हैं और कहां चले जाते हैं इसकी प्लीज आप कहे दे मैं वाइंड अप करती हूं जनाव अब ये तक तो मैंने दो मनिट भी मुझे नहीं होएं प्लीज जिस अमनिट आपकी स्पीच में जो आपने जिस पेराय में बात की थी के बेज़ए तो उसको अक्सपंच किया जाता है अबाउट वोट टीक है जी चले हैं तो और रहाइए चुके मैंने स्पीच मंगाई है जो पेराय था तो उससे मैं नहीं समझता कि मुनासिब नहीं है तो आप अनरेबल मेंबर हैं जो किसी के बारे में चाहिए कोई M.P.O. M.N.A. हो तो मैं समझता हूं जो सब के लिए अनर की बात है और ऐसे अलफाज जो है हम अपनी जो मैं समझता हूं जो जो पर आप इसकी इनक्वारी कराएं और जो फेक डॉमसाइल पर आते हैं बलो चसान के यह प्लीज यह हमें खा गएं अमारे बच्चों को अमारे फ्यूचर को अजिस नीड़ तो बी सीन और इन शूरट वाइड आइस National Assembly के हमारे कहां पे ये जॉब्स चले गए हैं और दूसरी बात ये जो एसास प्रोग्राम है जो बेन अजीर सपोर्ट प्रोग्राम के जो लोग थे इनके जो कॉंट्राक्ट थे ये खतम हो गए हजारों लोग जॉब्स हो गए हैं जनाबे स्पीकर इनको वापस रिवाइव करें वापस एसास प्रोग्राम के ये जो लोग हैं इनको वापस जो कॉंट्राक्ट इनका खतम हो गया है इनको वापस रिवाइव कर लें प्लीज कमस कम वो उनके बच्चे इस government को याद करेंगे दूसरी बात मैं ये कहूंगी अगर मैं फिर से बलुचिस्तान के में बात करूँ तो ये मेरा हक बनता है कौमें जब तक अपने हक को रुकू की बात नहीं करें और जो मसाइलें उनको जागर नहीं करें वो कौमें मर जाती है मैं अपने बलुचिस्तान की आवाज यहां पे बेटे हर बलुचिस्तानी जो यन सीटों पे बैटा हुआ मैं फेडरल गवर्मेंट से भी ये अपील करती हूँ खुदारा हमें आप डिप्राइव ना करें बलुचिस्तान इस वक्त आपने सीपेक बलुचिस्तान को दियें अगर मैं सीपेक के रोड नहीं देखती कराची चमन टू कराची हाइवे मेरा गर कलाट में में रोड पे है जो हजारों ऐकसिडेंट्स होते हैं वहां पे वहां पे मेरे भाई आगा मामूद शाह भी बैटे हैं वो भी कलाट के हैं जो आए दिन Emergencies में लोग वहाँ पे मरते हैं मगर वहाँ पे हिस्पिताल इमर्जिंसी Rooms नहीं है Ventilators तो बहुत दूर की बात है आज Ventilators ना उने की वज़े से आज मेरा भाई मेरा एक Senator Colleague जो अल्ला को प्यारा हो गया Senator उस्मान काकर साहब जो son of the soil ते जो बलोचिस्तान की नमाइंदगी चाए पश्टून हो बलोच हो पंजाबी हो पठान किसी सबसे बालातर रोकर वो सब की बात करता था मगर आज वो इस दुन्या में नहीं है आज हमारे लिए एक और कम हो गया जो हमारी बात करता था हम महरूम हो गये उस बाई के साहे से तो जनाब स्पीकर आइस्ता आइस्ता तमाम लोग इनके आवाजें कम होती जा रятся रही है और आवजें बंद होती जा रही है इन आवाज़ों को कम होने ना दे। बलोचिस्तान की आवाज और बलोचिस्तान की छब कुकू की बात मैं इस फोरम से मांगती हूं प्राइम मिनिस्टर साब से मांगती हूँ क्योंकि अकीकत में इस वक्त उनकी गवर्मन्ट है अम उनके अलाइज हैं यहां पे बैटे तमाम जो सुबें हैं फेडरेटिंग यूनिट्स हैं जिस तरह तीन फेडरेटिंग यूनिट्स में आप देख सकते हैं कि कि तरह मगर हमें सहारा फेडरल की चाहिए यू मस्ट है बलुचिस्तान तो गेट आप और इस वी नीट फ्रम इस गवर्मनेंट और जिस तरह से यहां पे क्रिटिजम होती है इडिफेंस बजट की मैं समझती हूँ हमारे डिफेंस बजट में इससे डबल देना चाहिए था क्यूंकि हमारे बॉर्डर्स को तो वही हमारे लिए सेव कर रहे हैं एक्जैक्टली हम नाले या गली बनाने के लिए इस यहां पे ये कानूंसाद इस हमली है बजट उनको मिलना चाहिए जो इंसान के इफाज़त करे और अला के बात हमारे फाज़त हमारे इफाज़त करती है मैं स्थाल मारे प्सक्राइब करें प्सक्राइब करते हैं ऐस क्योषमारे हमारे ठृट हम और फेसे थाधर इस जा coalition उसमारे है और सोफम सहटे का चेट उनकोड़ा ए्समेष्या हमसेवा इसम्हादर्स